अस्सलाम वालेकुम student, I am Salman Ahsan, welcome to my YouTube channel Sindh Board Mathematics. Student, इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने exercise five point one के क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर को कंप्लीट करना है। तो इसको करने से पहले एक बात आपको पता होनी चाहिए, वो क्या है कि भाई क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर दोनों एक ही जैसे हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में जो मेथड लगेगा उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फोर भी हो जाएगा। तो लिहाजा सबसे पहले आपने क्वेश्चन नंबर थ्री को समझें या फोर को समझ लें, फिर आपको जो समझ आते है तो दूसरा आपने खुद करना है। ठीक है जी स्टूडेंट, फिर कोई मसला हो तो आपने पूरी वीडियो को देख लेना है, क्योंकि मैं दोनों ही सोल्यूशन करवाऊंगा इस वीडियो के अंदर। अच्छा जी, ये वाली बात हो गई कंप्लीट। अब जो दूसरी बात करनी थी वो ये करनी थी कि हम लोगों ने जिस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन और टू को सोल्व किया, ठीक है जी स्टूडेंट, तो उसके अंदर जो मेथड लगा था वही मेथड इसमें भी लगना, लेकिन थोड़ा सा हिंट होगा इसके अंदर, तो वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि क्या करना है। बेसिकली आपको मैंने बताया था कि भाई एक कर्व है, ठीक है, और एक कर्व को एक लाइन टच करती हुई जा रही है जिसको हम टेंजेंट भी कह देते थे। तो इस पॉइंट को जो हम टच करते थे एक्स और वाई होता था, और इस स्लोप की हमें इक्वेशन दे दी जाती थी और कहते थे कि भाई हमें स्लोप मालूम करके बताओ, ठीक है जी। तो स्लोप को हम एम भी कह देते हैं, स्लोप मालूम करके बताएं। तो सिंपल आप क्या करते थे कि भाई जो इक्वेशन देते थे उसके ऊपर डेरिवेटिव लेते थे और वो जो पॉइंट था d y over d x जो था उसके ऊपर पॉइंट था वो पुट करते थे, तो इन the end हमारे पास स्लोप आ जाता था। ठीक है स्टूडेंट, ये वाली बात हो गई खत्म। लेकिन इस वाले पार्ट के अंदर क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर में हमें क्या करना है कि भाई हमें एक कर्व दिया हुआ है, एक कर्व के साथ एक लाइन टच करती हुई जा रही है, यानी कि टेंजेंट टच करते हुए जा रहा है, और एक पॉइंट भी है, वो पॉइंट क्या है एक्स और वाई भी है, इसकी हमें एक इक्वेशन भी दे दी गई है, और हमें स्लोप जो है स्लोप भी दिया है, स्लोप भी दिया हुआ है, स्लोप जो होगा वो गिवन होगा। अब यहाँ पे जो काम है वो देखें, यहाँ पे देखिएगा क्या है, इक्वेशन ऊपर भी थी नीचे भी दी गई थी। ऊपर हमें कहते थे कि स्लोप मालूम करके बताओ, नीचे हमें स्लोप गिवन दिया होगा। तो करना क्या होगा, बेसिकली जो पॉइंट है ना, यहाँ पे जो पॉइंट था, मिसाल के तौर पर हमें टू टू दिया हुआ था, है ना, तो अब इस वाले में हमें पॉइंट नहीं दिया हुआ, हमें पॉइंट मालूम करना है। ठीक है स्टूडेंट, तो बड़ा ही आसान है, आप एक क्वेश्चन को देख लेंगे, दूसरा क्वेश्चन खुद ब खुद कर लेंगे। बेसिकली इस अगले जो पार्ट है उसमें हमें पहले स्लोप मालूम करना होता था, इसमें हमें स्लोप गिवन है। पिछले वाले में हमें क्या होता था, कोऑर्डिनेट जो होता था एक्स और वाई जो होता था वो दिया जाता था, तो इसमें एक्स और वाई नहीं दिया जाता था। तो बेसिकली हमें एक्स और वाई मालूम करना है, यानी कि एक कर्व और टेंजेंट एक पॉइंट पे जो मिल रहे होते हैं, जो पॉइंट होता है वो मालूम करके बताना है। जब हम क्वेश्चन पढ़ेंगे आपको इजीली समझ भी आ जाएगा, इसलिए मैंने पहले बता दिया कि जब हम दोबारा रिवाइज करेंगे तो आपको ये पक्के तरीके से कंफर्म हो जाएगा। तो चलिए जी आए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री ले लिया है और उसका सोल्यूशन लिख दिया है। तो अब जरा देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कह रहा है, उसी का डाटा बनाएंगे और उसका आंसर देंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा हुआ है determine the point on the curve, ठीक है, determine the curve point on the curve at which the tangent, ये इक्वेशन दी हुई है कर्व की, फिर उसके बाद at which the tangent is parallel to the x axis. Basically क्या कह रहा है कि एक कर्व है, डिटरमाइन the point, point मालूम करो ऑन the curve, curve के ऊपर से जहां पे एक टेंजेंट जो है उसको टच करते हुए जा रहा है। तो बेसिकली वही कंडीशन बनी जैसे बन रही थी, लेकिन यहाँ पे आपको क्या कह रहा है वो पॉइंट मालूम करके दो, ठीक है, कर्व वो टेंजेंट को जहां पे टच करे वो पॉइंट मालूम करके दें।
ठीक है। और ये जो एक लाइन लिखी हुई है at which the tangent is parallel to the x axis, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इसका जो ताल्लुक है मैंने आपको क्वेश्चन नंबर जो पार्ट नंबर वन बनाया था चैप्टर नंबर फाइव के अंदर उधर भी बताया था, और उसके अलावा चैप्टर नंबर टू के अंदर बहुत डिटेल के अंदर हम लोग पढ़ेंगे इंशाल्लाह, तो वहां पे भी आपको पता चल जाएगा जब मैं सोल्यूशन करूंगा। लेकिन वहां पे ये बात जो है, यहाँ पे जो एक चीज लिखी हुई है at which the tangent is parallel to the x axis, बड़े काम की है, इसको आपने जरूर समझना है, ठीक है जी। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है, डिटरमाइन the point. तो पॉइंट क्या है भाई, जो पॉइंट आपको क्या मालूम करना है, एक्स और वाई, ठीक है। एक्स और वाई तो था एक कर्व के दरमियान में वो जो चीज थी <clears throat> आपको ये बात पता होगी भाई ये कर्व था, ठीक है, और एक कर्व के दरमियान ये पॉइंट है, ठीक है जी, एक्स और वाई है। तो एक्स और वाई ही तो मुझे मालूम करना है क्योंकि ठीक है उसने खुद का एक कर्व और टेंजेंट जो पॉइंट टच कर रहे हैं वो वाला पॉइंट बताया, एक्स और वाई है, ठीक है, ये वाली बात हो गई खत्म। अब आगे क्या करना है, आपको एक कर्व की इक्वेशन दी हुई है, ठीक है, तो गिवन इक्वेशन क्या दी हुई है वो देख लेते हैं। गिवन इक्वेशन, तो गिवन इक्वेशन कर्व की आपको जो दी हुई है वो लिख लें, y is equal to, ठीक है, y is equal to two x cube minus fifteen x square plus thirty six plus thirty six x लिखा हुआ है और प्लस टेन लिखा हुआ है, ठीक है जी। तो जो आपको इक्वेशन दी हुई थी वो आपने लिख ली। सबसे पहले क्या करना है इस क्वेश्चन के अंदर वो जरा देख लें। आपने क्या किया, जो पॉइंट आपको मालूम करना है वो लिख लिया और गिवन जो इक्वेशन थी वो लिख ली। अब आपने यहाँ पे ये करना है कि भाई जहां ऐसे क्वेश्चन जहां पे आपको बोलेंगे पॉइंट मालूम करके दें, तो उस क्वेश्चन के अंदर जो कर्व की इक्वेशन होगी आपने उसको क्या कह देना है, इक्वेशन नंबर वन। फिर आपने क्या करना है, अगला स्टेप लिखना, इसके ऊपर लेना है डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव लेने से पहले एक लाइन लिखते हैं, take derivative on both side with respect to x, ठीक है जी स्टूडेंट। तो लिहाजा इस लाइन का मतलब क्या होगा कि d over D x हम लोगों ने लेफ्ट हैंड साइड पे भी ले लेना है और d over D x हम लोगों ने राइट हैंड साइड पर भी ले लेना है, ठीक है जी स्टूडेंट। तो वो मैंने ले लिया, plus thirty six x plus ten x हो गया, ठीक है जी स्टूडेंट। अब आगे क्या करना है, d y over d x जो है वो ऐसी का ऐसी रहेगा, is equal to के टू। अब ये जो डेरिवेटिव है हर टर्म के बाद जाएगा, तो टू मेरा बाहर आ जाएगा और मेन फंक्शन के साथ डेरिवेटिव लग जाएगा वो है एक्स क्यूब। आगे चलते हैं, माइनस फिफ्टीन बाहर आ जाएगा और डेरिवेटिव जो है वो एक्स स्क्वायर के साथ लग जाएगा, प्लस थर्टी सिक्स मेरा बाहर आ जाएगा और जो डेरिवेटिव है वो किसके साथ लग जाएगा, एक्स के साथ। और इसी तरीके से यहाँ पे टेन जो है बिल्कुल एक कांस्टेंट नंबर, तो डायरेक्ट टेन के साथ डेरिवेटिव लग जाएगा। अब हम इसका डेरिवेटिव लेना स्टार्ट करते हैं, तो जरा देखिएगा क्या होगा। तो जरा देखिए टू है, थ्री एक्स की पावर थ्री का डेरिवेटिव लेना, थ्री मल्टीप्लिकेशन में आ गया और थ्री में से एक कम कर दिया तो दो पावर बच गई, सिंपल। आगे चलते हैं, माइनस और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव लेना तो टू मल्टीप्लिकेशन में आ गया, दो में से एक कम किया पावर वन बच गई, ठीक है जी स्टूडेंट। प्लस थर्टी सिक्स है वो ऐसी कैसी रहा, एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है वन, तो वन लिख दिया, प्लस जीरो, टेन का डेरिवेटिव क्या होता है जीरो, तो आपने टेन का डेरिवेटिव जीरो लिख दिया। अब बस इसको सिंप्लीफाई करें तो d y over d x is equal to two three था, अब इसको सिंप्लीफाई करना तो थ्री टू दा सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है, और फिफ्टीन टू दा थर्टी, सिंपल। आगे चलते हैं, आगे क्या बचा, plus thirty one thirty one था थर्टी और जीरो हो जाएगा खत्म। तो यहाँ पे आके आप लोगों ने डेरिवेटिव ले लिया है कंप्लीट, ये वाली बात तो आप मानते हैं। तो जरा एक चीज देखिएगा, यहाँ पे क्या करूंगा, d y over d x, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू दी हुई है या नहीं दी हुई, नहीं दी हुई, तो आप इसको ऐसे करके लिख सकते हैं। अब हम लोगों ने क्या करना है जरा वो भी देख लीजिएगा। अब हम यहाँ पे एक चीज करेंगे, वो क्या करेंगे कि आपको ये वाली बात पता होगी कि भाई d y over d x जो है किसके बराबर होता है, D y over d x इसके बराबर होता है, स्लोप के बराबर होता है। ये बात पता है या नहीं पता? ठीक है, तो आप क्या करेंगे, इसको स्लोप को यहाँ पे करके लिख देंगे इसकी जगह पे। तो चलें जी आए कर देते हैं, स्लोप is equal to, ठीक है, आगे क्या लिखा है सिक्स स्क्वायर माइनस, ये क्या लिखा होता है थर्टी लिखा होता है, मैंने गलती से सिक्स वो थ्री लिख दिया, तो आप सही कर लेगा इसे, तो thirty x plus thirty six हो जाएगा। ठीक है, इसकी जगह मैंने लिख दिया स्लोप। अब हम लोगों ने क्या करना है जरा देखिएगा स्टूडेंट, <clears throat> यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया स्लोप। अब जरा ये जो कहानी है ना यहाँ तक, पिछले अगला जो हम क्वेश्चन करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर में भी यहाँ तक करनी है। अब जो चीज है वो है आपका जो क्वेश्चन दिया हुआ था, यहाँ पे जो एक कहानी लिखी हुई थी वो क्या लिखी हुई थी, at which the tangent is parallel to the x axis. ठीक है जी स्टूडेंट, अब इस लाइन का मतलब क्या है, बेसिकली आपको ये वाली बात पता है कि भाई एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस क्या होता है। आपको ये ग्राफ बनाया सबसे पहले, ठीक है, वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ये आपको एक कर्व दिया हुआ है और एक टेंजेंट की लाइन डाली हुई है। इसने क्या कहा है क्वेश्चन के अंदर, जरा वो पढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन के अंदर इसने कहा है, जरा देखिएगा, tangent is parallel to the x axis. ये जो टेंजेंट है वो किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के। ये वाली बात समझ आ रही है? तो जरा आप देखिएगा मैं क्या करूंगा। अब आपने यहाँ पे ये लिखना है अकॉर्डिंग टू गिवन क्वेश्चन, ठीक है, given question the slope of tangent, the slope of tangent, the slope of tangent, ठीक है, T E tangent is parallel, ठीक है, is parallel to the x axis, ठीक है, एक्स एक्सिस के क्या है ये पैरेलल है। तो so therefore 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 using the parallel parallel line parallel line condition condition, ठीक है। अब पैरेलल लाइन कंडीशन क्या होती है कि भाई जो दो लाइन हो वो एक दूसरे से क्या हो, पैरेलल हो, तो उन दोनों के स्लोप्स क्या हो जाते हैं, सेम हो जाते हैं। ये वाली बात आपको पता है ना। तो लिहाजा तो स्लोप जो था हमारा वो किसके बराबर हो जाएगा, स्लोप हो जाएगा जीरो के बराबर। क्यों, स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस क्या होता है, जीरो होता है। तो लिहाजा टेंजेंट का जो स्लोप होगा वो जीरो के बराबर क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों लाइन एक दूसरे से पैरेलल है। ठीक है स्टूडेंट, तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि भाई ये जो स्लोप है वो किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा, सिंपल। तो six square minus thirty x plus thirty six. ठीक है जी स्टूडेंट, मेन जो चीज थी वो यही थी। आपको दोबारा बता देता हूँ कि क्या करना था इसके अंदर। बेटा आपको यहाँ पे जो एक पॉइंट मालूम करना है, ठीक है, तो पॉइंट मालूम करना, आपको जो इक्वेशन दी हुई थी कर्व की, उसके ऊपर आपने डेरिवेटिव लिया। डेरिवेटिव लेने के बाद आपको पता है dy over dx आ जाता है, और ये स्लोप का फार्मूला लगाने के लिए आपने एक्स और वाई डाल दिया यहाँ पे, क्योंकि एक्स और वाई की कोई वैल्यू नहीं दी थी तो वो ऐसी का ऐसी रहेगा और is equal to slope, क्योंकि ये स्लोप के बराबर होता है। तो इन the end ये चीज ऐसी की ऐसी रही और इसकी जगह आपने स्लोप पुट कर दिया। अब यहाँ पे क्योंकि क्वेश्चन के अंदर कहा गया था अकॉर्डिंग टू गिवन क्वेश्चन, आप जरा खुद देख लें कि भाई question number eight with the tangent is parallel to the x axis, तो अकॉर्डिंग टू the, तो इसीलिए आपने लिखा according to the given condition the slope of tangent, जो स्लोप ऑफ टेंजेंट होगा ठीक है, जो स्लोप, यही तो कहा गया था स्लोप ऑफ टेंजेंट, तो slope of tangent is parallel to the x axis, तो ये पैरेलल जो स्लोप ऑफ टेंजेंट होगा वो parallel to the x axis होगा। तो जरा देखिएगा यहाँ पे फिर क्या होगा, तो therefore using the parallel line condition, तो यहाँ पे हमने क्या किया कि जब दो लाइन एक दूसरे से पैरेलल होती हैं तो इन दोनों का स्लोप क्या हो जाता है, सेम हो जाता है। तो इसीलिए आपको ये वाली बात याद होगी कि स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस क्या होता है, जीरो होता है, तो लिहाजा स्लोप ऑफ टेंजेंट भी हमारा जीरो हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने स्लोप को is equal to zero यहाँ पे लिख दिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हम लोगों ने question number two, question number जो फोर है वो भी करना है, तो लिहाजा इसको गौर से आप लोगों ने समझ लेना है। अब आगे क्या करना है, आगे का काम बहुत ही ज्यादा आसान है, वो जरा देख लें। अब क्या करेंगे, सबसे पहले जरा देखें क्या होगा, is equal to, अब इनके अंदर आ रहा है सिक्स कॉमन, अगर मैं सिक्स कॉमन निकालूंगा तो मेरी सिंप्लीफिकेशन थोड़ी आसान हो जाएगी। तो जरा देखिए क्या होगा, सिक्स बाहर निकाला तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर बच गया, सिक्स यहाँ से बाहर निकाला तो मेरे पास यहाँ पे क्या बचेगा, सिक्स ट्वेंटी फोर फाइव, क्या बचेगा बेटा यहाँ पे जरा देखिए, सिक्स के टेबल में थर्टी आता है, six one six six four twenty four four, हाँ फाइव आता है, ठीक है। तो सिंपल एक्स बच गया प्लस, और थर्टी सिक्स के टेबल में सिक्स कितनी बार आता है, सिक्स बार आता है, तो लाता है यहाँ पे सिक्स कॉमन, क्योंकि जब कॉमन निकाला तो मेरे पास अंदर ये बच गया। अब ये सिक्स मल्टीप्लाई होते जाके डिवाइड हो जाएगा, तो ये यहाँ पे जाके x square minus five x plus six आ गया और is equal to zero बच जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे हो गई ये वाली कहानी खत्म। अब हमने क्या करना है, अब यहाँ से आप लोग क्या करेंगे, बेसिकली बेटा मेरी अब बात सुने, यहाँ पे हम लोग ये सारा काम कर क्यों रहे हैं, बेसिकली ये पॉइंट मालूम करना है, तो पॉइंट के अंदर क्या मालूम करना है, एक्स और वाई मालूम करना है ना। तो जरा देखिएगा एक्स आ गया ना, तो आप यहाँ से एक्स की वैल्यू मालूम करेंगे। तो आप मुझे बताएं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करने का सबसे आसान तरीका होता है मिडल टर्म ब्रेक। तो मिडल टर्म ब्रेक करने का सबसे आसान तरीका क्या होता है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, ये जो सबसे एंड में जो लिखा था उसके साथ क्या लिखा है वन, तो सिक्स वन जा सिक्स हो गया, और इसको सबसे छोटे नंबर से डिवाइड करेंगे तो सबसे छोटा नंबर होता है टू, टू से डिवाइड किया तो थ्री आ गया। अब ये थ्री और नीचे जिससे डिवाइड किया वो, अब इनको प्लस माइनस ऐसा करो कि ये बीच वाला नंबर आ जाए, तो माइनस थ्री और माइनस टू करूंगा तो माइनस फाइव आ जाएगा बीच वाला नंबर, तो लिहाजा ये बिल्कुल सही ब्रेक हो रहा है। तो लिहाजा इसको मैंने मिडल टर्म ब्रेक कर दी, तो माइनस थ्री एक्स और minus two x plus six is equal to zero. तो जरा देखिएगा इनको मैंने ब्रेक कर दिया माइनस थ्री और माइनस टू में इसकी मदद से मिडल टर्म ब्रेक। तो अब क्या करना, इन दोनों के अंदर क्या कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, तो एक्स कॉमन निकाला, दो में से एक चला गया, एक एक्स बच गया और नीचे थ्री बच गया। आगे चलते हैं, माइनस टू कॉमन आ रहा है तो माइनस टू मैंने कॉमन निकाला तो मेरे पास टू एक्स आ गया, बाहर चला गया टू और ये माइनस थ्री बच जाएगा क्योंकि प्लस है, भाई मैंने माइनस कॉमन लिया तो अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, सिंपल। अब आगे क्या कर सकते हैं, तो x minus three दोनों में कॉमन आ रहा है उसको एक बार लिख लिया, और x minus two था वो उसका दूसरा ब्रैकेट बना के लिख दिया। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे करेंगे आइदर, ठीक है, आइदर और और की कंडीशन लगाएंगे, यानी कि x minus three is equal to zero और x minus two is equal to zero हो जाएगा। तो लिहाजा यहाँ पे x की वैल्यू क्या निकल के आई आपके पास, जीरो, माइनस का तो उधर जाके प्लस का, और यहाँ पे x की माइनस क्या है, प्लस उधर जाके जीरो हो जाएगी, ठीक है जी स्टूडेंट। तो सिंपल माइनस उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा टू। तो सिंपल यहाँ पे आपकी x की वैल्यू क्या निकल गई ये। अब मेरे बच्चों मुझे ये बताओ कि यहाँ तक आते आते आपका टोटली हमारा जो नब्बे परसेंट क्वेश्चन है वो हो गया है कंप्लीट। अब एक चीज करनी है, क्या करनी है उधर देखिएगा, आपको क्वेश्चन में क्या बोला था कि भाई एक कर्व और टेंजेंट ये पॉइंट है वो मालूम करके बताओ, तो वो क्या थे, एक्स और वाई थे। तो यहाँ पे आके आप लोगों ने एक्स की तो वैल्यू मालूम कर ली, लेकिन वाई की वैल्यू तो मालूम करनी है। अब वाई की वैल्यू कैसे आएगी, अब y की वैल्यू जो आएगी वो बेसिकली इक्वेशन नंबर वन जो आपको क्वेश्चन दिया गया था, आपको जिसने इक्वेशन वन कहा था वहां से आएगी। अब देखिए x की वैल्यू आप यहाँ पे थ्री थ्री जहां पे भी आएगी क्या दी है थ्री, तो जहां जहां क्वेश्चन के अंदर x है वहां पे थ्री पुट करेंगे तो आपके पास y की वैल्यू आ जाएगी। तो इसी तरीके से एक बार ये वाली वैल्यू पुट करेंगे और एक बार ये वाली वैल्यू पुट करेंगे, तो इस तरीके से आपके पास सिंपल क्या होगा आंसर, y की वैल्यू भी आ जाएगी और x की वैल्यू भी आ जाएगी, तो x और y के जो पॉइंट है वो बन जाएंगे। ठीक है जी स्टूडेंट, तो इसको मैं करता हूँ अगले पेज पे, एक मिनट रुकिएगा। आपको बताया था कि हमें x और y की वैल्यू मालूम करनी है तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो अभी तक हम लोगों ने x की वैल्यू मालूम कर ली है, तो y की वैल्यू मालूम करने के लिए जो हमें इक्वेशन दी गई थी तो उसको हमने इक्वेशन नंबर वन कह दिया था। तो लिहाजा ये x की वैल्यू जो दो आई है इनको बारी बारी इक्वेशन वन में पुट करेंगे और इस तरीके से हमारे पास y की वैल्यू भी आ जाएगी। तो हम यूं x और y की वैल्यू मालूम कर लेंगे और यहाँ पे आके हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको मैं कंप्लीट करता हूँ यहाँ पर, तो जरा देखिएगा क्या होगा। तो सबसे पहले इसको पेज को फिक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले x की वैल्यू क्या दी हुई है, x की वैल्यू आपको दी हुई है थ्री, तो इसको किसमें करना है, पुट इन इक्वेशन वन। तो इक्वेशन वन आपको क्या दी हुई है, y is equal to y is equal to two x cube minus fifteen x square plus thirty six x plus ten. ठीक है जी स्टूडेंट, तो ये मैंने खुद नहीं लिख ली, ये बेसिकली जो इक्वेशन क्वेश्चन नंबर वन दिया था उसको क्वेश्चन जो दिया हुआ था उसको मैंने इक्वेशन बना लिया था। तो लिहाजा इसके अंदर मैं पुट करूंगा, तो जहां जहां क्वेश्चन के अंदर x है वहां पे क्या आ जाएगा, x आ जाएगा, x की वैल्यूज आ जाएगी। तो जरा देखिएगा अभी थ्री पुट कर रहा हूं तो थ्री आ जाएगा, माइनस फिफ्टीन एक्स की जगह क्या आ गया थ्री स्क्वायर आ जाएगा, प्लस थर्टी सिक्स यहाँ पे थ्री आ गया और प्लस टेन आ गया। ठीक है जी स्टूडेंट, तो अब आप लोगों ने क्या करना है, अपना साइंटिफिक कैलकुलेटर लेना है, इसको बारी बारी अगर सोल्व करेंगे तो बड़ा टाइम लग जाएगा। तो जैसे ये पूरी वैल्यू लिखी हुई है उसके ऊपर आपने इसको बिल्कुल वैसे का वैसे ही लिख देना है। तो जरा देखिएगा मैं बिल्कुल वैसे का वैसे ही इसको लिख रहा हूँ। ठीक है जी स्टूडेंट, आगे plus thirty six multiply by three लिखा हुआ है तो वो आपने लिखा और प्लस टेन। तो जरा देखिएगा जैसे ये पूरी टर्म थी वैसे की वैसे ही मैंने कैलकुलेटर के अंदर डाल दी है। इसको is equal to किया तो जरा देखिए क्या गया थर्टी सेवन। तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, y था और इसको जब सोल्व किया तो यहाँ पे क्या आया थर्टी सेवन। ये वाली बात समझ आ रही है। तो अब मुझे बताएं जो पॉइंट था, ठीक है, वो पॉइंट क्या बना, x और y था, ये वाली बात तो मानते हो। तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या है थ्री, ठीक है स्टूडेंट, और y की वैल्यू क्या है यहाँ पे थर्टी सेवन। समझ आ गई बात। तो ये वाला हो गया एक पॉइंट। अब इसी तरीके से आपके पास x की वैल्यू दो थी, थ्री वाली पुट कर दी, अब हम किसकी पुट करेंगे, दूसरी वाली पुट करेंगे। तो चलें जी आ जाए। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, now x is equal to two put करेंगे किसके अंदर, put in put in equation one. तो इक्वेशन वन क्या है, y is equal to two x cube minus fifteen x square plus thirty six x plus ten. ठीक है जी स्टूडेंट, सिंपल। तो अब हम लोगों ने क्या करना है, इसी को इक्वेशन के अंदर जहां जहां x है वहां पे x की वैल्यू पुट कर देंगे। तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या दी हुई है इस मरतबा टू है, तो लिहाजा जहां जहां x है वहां पे x की वैल्यू हम लोगों ने टू पुट कर देनी है। ठीक है जी स्टूडेंट, अब आगे क्या करना है, अब आगे इसको सिंप्लीफाई करना है। आप चाहें तो इसको डायरेक्ट भी कर लें, वरना एक एक चीज कर लें, वरना डायरेक्ट कैलकुलेटर में डाल के भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा है, टू मल्टीप्लाई बाय टू की पावर क्यूब लिखा हुआ है, तो मैंने वो क्यूब लिख दिया। आगे क्या लिखा हुआ है, minus fifteen multiply by टू की पावर टू लिखी हुई है। फिर आगे क्या लिखा हुआ है, plus thirty six multiply by two, ठीक है जी, ये हो गया, और आगे प्लस टेन सिंपल। तो इसको हम करेंगे तो ये आपके पास क्या बन गया, थर्टी एट आ गया, ठीक है जी स्टूडेंट। तो लिहाजा यहाँ पे आपकी जो आपने इसको सिंप्लीफाई किया तो ये आपका आंसर क्या आया, थर्टी एट आ गया। तो अब जरा देखिए आपको जो पॉइंट मालूम करना था वो पॉइंट क्या था, एक्स और वाई था, ठीक है जी स्टूडेंट। तो लिहाजा एक्स की वैल्यू क्या डाली थी आपने टू और वाई की वैल्यू क्या डाली आपने थर्टी एट। तो लिहाजा आप चाहें तो अपना आंसर यूं भी छोड़ दें, लेकिन आंसर आप चाहें तो यूं भी हेडिंग डाल के देख सकते हैं कि रिजल्ट क्या था कि भाई रिक्वायर्ड लाइन, रिक्वायर्ड क्या चाहिए थे, रिक्वायर्ड पॉइंट, ठीक है, रिक्वायर्ड पॉइंट चाहिए थे। जो रिक्वायर्ड पॉइंट कौन से चाहिए थे, जो एक कर्व को टेंजेंट से जो टच कर रहे थे वो वाला पॉइंट चाहिए था। तो लिहाजा वो पॉइंट क्या निकाले आपने, एक पॉइंट तो आपका ये बन गया, एक पॉइंट तो ये निकाला आप लोगों ने थर्टी थ्री और थर्टी सेवन निकाला, और दूसरा और कौन सा पॉइंट बना, पी जो दूसरा पॉइंट बना है वो बना है टू और थर्टी एट, ठीक है जी स्टूडेंट। तो यहाँ पे आके आपका जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो होता है कंप्लीट, जो आपका इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है जी स्टूडेंट। ये वाला past paper के अंदर आया हुआ है। तो इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फोर भी है, वो आप खुद कर सकते हैं, अगर नहीं होता तो फिर आप आगे वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है जी स्टूडेंट। तो यहाँ पर मैंने क्वेश्चन नंबर फोर ले लिया है, उसकी हेडिंग डाल दी और सोल्यूशन लिख लिया है। अब हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं और उसका सोल्यूशन करते हैं। तो जरा देखते हैं क्या कह रहा है। Find the coordinates of a point, यानी कि वही पॉइंट कह रहा है where the tangent to the curve, वही वाली बात कर रहा है कि भाई कि हम लोगों का वो क्या कहते हैं, ये जो कह रहा है कि भाई एक कर्व है, ठीक है, एक बात जो कर रहा है कि एक कर्व है, ठीक है, उसको टेंजेंट टच करते हुए जा रहा है। अब एक पॉइंट पे जो टच कर रहा है वो क्या है, एक्स और वाई कह दिया उसको हमने खुद कहा है, और होता भी एक्स और वाई क्योंकि इक्वेशन एक्स और वाई की फॉर्म में दिया हुआ है। तो find the coordinate of the point where the tangent to the curve, यानी कि वो वाला पॉइंट मालूम करो कि जहां एक कर्व जो है वो टेंजेंट को टच कर रहा हो, सिंपल, ठीक है जी स्टूडेंट। और उसकी कर्व की एक इक्वेशन दे दी गई है, ये बात तो आप मान गए। तो लिहाजा इसका हम क्या करेंगे, सोल्यूशन का आपको आपको यहाँ पे क्या मालूम करना है, फाइंड the coordinates, coordinates हम पॉइंट को भी कहते हैं। तो लिहाजा यहाँ पे हम लिख देंगे कि भाई हमें क्या मालूम करना है, पॉइंट मालूम करना है, और पॉइंट क्या होता है, एक्स और वाई, ठीक है जी स्टूडेंट। तो आपने ये वाले बता दी कि हमें रिक्वायर्ड क्या है। फिर उसके बाद क्या कहा गया है कि भाई the where the tangent to the curve, और कर्व की इक्वेशन दे दी गई है। तो आप यहाँ पे हेडिंग भी डाल दें कि गिवन इक्वेशन, ठीक है, गिवन इक्वेशन की हेडिंग डाल दें, नहीं डालना चाहते तो सिंपल आप इक्वेशन भी लिख सकते हैं। तो वाई स्क्वायर फोर एक्स जो दी हुई है वो आपने इक्वेशन लिख दी, सिंपल। फिर इसके बाद जो एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की गई है, is parallel to the y axis. तो लिहाजा parallel to the y axis का मतलब क्या होगा, जरा देख लें आप। आपको ग्राफ बनाना तो आता होगा वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस, ये वाली बात तो बना पता होगी। तो ये पैरेलल किसके है, वाई एक्सिस के। ये वाली बात जो आपका इन the end बड़ा काम आने वाली है, इसको जरा समझिएगा, ठीक है। अच्छा एक बात है कि ये पिक्चर बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए, अगर पेपर में बना ले तो अच्छी बात है, अगर नहीं बना रहे तो कोई मसला नहीं है, ठीक है जी स्टूडेंट। तो चलिए जाए इसका सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो आपको मैंने बताया था जो कर्व की इक्वेशन दी जाती है उसको हम क्या कहते हैं, इक्वेशन नंबर वन कह देते हैं। अब हमने क्या करना है, इसके ऊपर डेरिवेटिव लेना है। तो डेरिवेटिव लेने से पहले मशहूर ज़माना एक लाइन लिखते हैं क्या, कि take derivative on both side, on both side with respect to x, ठीक है। तो इस लाइन का मतलब क्या होगा कि d over D x हम लोग लेफ्ट हैंड साइड पे भी ले लेंगे और d over D x जो है हम लोग राइट हैंड साइड पर भी ले लेंगे। तो जरा देखिएगा अब यहाँ पे क्या होगा, तो जरा देखिएगा टू नीचे आ गया और पावर से दो कम किया तो एक बच गया। तो हमने यहाँ पे देखा हमने डेरिवेटिव लिया विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो यहाँ पे वाई चीज आई है, तो लिहाजा उसका डेरिवेटिव हम मल्टीप्लाई कर देंगे उसके साथ। तो जरा देखिएगा बॉक्स वाला फॉर्मूले से इसको एक्सपेंड कर दिया। आगे चलते हैं, फोर को मैंने बाहर निकाला और multiply by derivative of x, तो क्योंकि मेन फंक्शन के साथ डेरिवेटिव लगता है, तो आगे जरा देखिएगा क्या होगा, two y multiply by d y over d x, ठीक है, is equal to क्या होगा फोर, और x का डेरिवेटिव क्या होता है वन, सिंपल। तो ये क्या हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर। अब आगे क्या करना है जरा देखिएगा, यहाँ पे मेरे बच्चों two y multiply by d y over d x हो गया और is equal to यहाँ पे क्या आया फोर। अब हम आगे क्या कर सकते हैं, आपको पता है d y over d x निकालना है यहाँ से, क्योंकि ये किसके बराबर होता है स्लोप के, तो लिहाजा ये मल्टीप्लाई और जाके डिवाइड हो जाएगा, तो d y over d x, ठीक है, is equal to four upon two y, ये हो गया। तो अब जरा देखिएगा ये टू से और फोर कैंसिल आउट हुआ, तो ऊपर मेरे पास टू बच गया और डोमिनेटर में मेरे पास वाई रह गया। ये वाली बात मानते हैं। तो यहाँ पे आपको एक बात पता होगी, वो क्या पता होगी, ये वाली बात पता होगी क्योंकि हमें यहाँ पे फार्मूला यूज करना है किसका, वो स्लोप वाला। तो d y over d x, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट हमने पुट कर दिया एक्स और वाई, हम खुद करेंगे, ठीक है, ये हमने पुट कर दिया और two over two over y लिख देंगे क्योंकि ये जो डेरिवेटिव था ये आ गया। अब यहाँ पे हम लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे लिखना है, हेंस लिख दें या यूजिंग फार्मूला लिख दें कि क्या भाई स्लोप बराबर होता है is equal to d y over d x, और यहाँ पे पॉइंट दे दें एक्स और वाई का, लेकिन यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू तो आपको दी हुई नहीं है, आपको वही तो मालूम करनी है। तो लिहाजा ये जो स्लोप है तो आप स्लोप यूं का यूं ही लिख दें इस पूरे की जगह, और is equal to क्या लिखा हुआ है टू अपॉन वाई, तो वो ऐसे कैसे रह जाएगा। यहां तक हो गई बात कंप्लीट। अब आ जाए जो हमें क्वेश्चन के अंदर कहा गया था, क्या कहा गया था कि भाई find the coordinate where the tangent of the curve, यानी कि उस पॉइंट का कर्व मालूम करो, ये जो कर्व है और टेंजेंट टच करें एक पॉइंट पर, वो पॉइंट मालूम करो कब कि भाई ये जो टेंजेंट है वो पैरेलल किसके हो, वाई एक्सिस के, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे एक लाइन लिखेंगे अकॉर्डिंग टू गिवन क्वेश्चन, ठीक है, given question, according to the given question the the tangent, the slope, the slope of tangent, ठीक है, the tangent लिख दें, the slope of tangent is parallel, ठीक है, is parallel to the y axis, ठीक है। अभी किसके पैरेलल है, वाई एक्सिस के, जो आपको डायग्राम में भी नजर आ रहा होगा, ठीक है जी स्टूडेंट। तो इसका मतलब क्या होगा, हेंस हेंस लिख दें या there hence we using या therefore we use using we using perpendicular, ठीक है, sorry parallel line, parallel line, parallel line condition, parallel line condition. अब पैरेलल लाइन कंडीशन क्या होती है कि भाई जो स्लोप ऑफ वाई एक्सिस होगा वही स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस हो जाएगा, जिस तरीके से हमने पिछले क्वेश्चन में किया था। तो लिहाजा स्लोप ऑफ वाई एक्सिस क्या होता है, ये वाली बात आपको याद होगी, स्लोप ऑफ वाई एक्सिस होता है इन्फिनिटी, ठीक है जी स्टूडेंट। और स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस क्या होता है, जीरो होता है, जो आपको पहले मैंने बताया था। लेकिन अभी हमारा काम किससे है, स्लोप ऑफ वाई एक्सिस से। क्यों? क्योंकि जो हमारा टेंजेंट है वो पैरेलल किसके है, slope of y y axis के। तो लिहाजा यहाँ पे मैंने लाइन लिख दिया according to the given question Question, the slope of tangent, जो स्लोप जो स्लोप बोल दूं या टेंजेंट बोल दूं कि tangent is a parallel to the x y axis, y axis के पैरेलल है, hence we using parallel line condition. Parallel line condition को यूज करते हुए कि slope of one line is equal to slope of दूसरी लाइन हो जाता है, जो स्लोप ऑफ एक लाइन का वही दूसरा स्लोप हो जाएगा। तो यहाँ पे स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या है, वो स्लोप है, ठीक है, और स्लोप ऑफ वाई एक्सिस क्या है, वो इन्फिनिटी है, जो आपको याद होना चाहिए, ठीक है जी स्टूडेंट। तो यहाँ पे आके आपको एक बात पता होगी कि इन्फिनिटी बराबर होता है वन अपॉन जीरो के, तो लिहाजा क्योंकि आपको आगे सिंप्लीफाई करना है तो आप इन्फिनिटी तो नहीं लिख सकते, तो लिहाजा वन अपॉन जीरो लिखेंगे। तो चलें जी आ जाए। तो अब ये जो स्लोप था, इस स्लोप की जगह आप क्या लिखेंगे, वन अपॉन जीरो। क्यों? क्योंकि जो स्लोप वाई एक्सिस का वही स्लोप टेंजेंट का होगा। तो लिहाजा यहाँ पे तो आपने टेंजेंट का स्लोप मालूम किया ना, तो लिहाजा स्लोप क्या निकल के आया, जो हमें कंडीशन दी गई थी वन अपॉन जीरो, तो टू अपॉन वाई ये बन गया, ठीक है जी स्टूडेंट। तो अब यहाँ पे जरा देखिएगा हम लोगों ने क्या करना है, ठीक है स्टूडेंट, जरा देखें तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो y है वो डिवाइड हो रहा है, उधर जाके मल्टीप्लाई होगा, y one the y और जीरो टू the zero हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास y की वैल्यू क्या निकल के आई, जीरो निकल के आ गई, बड़ा ही आसान सा है। तो अब मुझे बताएं कि आपको क्वेश्चन के अंदर क्या कहा गया था कि भाई एक कर्व और टेंजेंट है, वो जो पॉइंट है वो मालूम करके बताओ, यानी कि एक्स और वाई की वैल्यू मालूम करके बताओ। तो जब आपने ये सिंप्लीफाई किया, पूरा मेथड लगाया, तो यहाँ से किसकी वैल्यू निकल के आई, वाई की। अब किसकी वैल्यू रह गई है, सिर्फ एक्स की वैल्यू रह गई है। तो एक्स की वैल्यू मालूम करने के लिए आप क्या करेंगे, put put the value put the value of y, ठीक है, y is equal to zero in equation one, ठीक है भाई। जो चीज निकल के आ जाए उसको इक्वेशन वन में पुट करो, वहां से दूसरी चीज निकाल लो। तो चलें जी आए पुट करते हैं। तो भाई इक्वेशन वन क्या दिया है, y square is equal to four x, ठीक है, एक्स की वैल्यू क्या है, वाई की वैल्यू क्या है, जीरो, जीरो का square is equal to four x हो गया, जीरो का स्क्वायर किया तो आपके पास जीरो आ गया और is equal to four x. अब आपको यहाँ से किसकी वैल्यू चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए, तो फोर मल्टीप्लाई और उधर आके डिवाइड, तो फोर से मैंने जीरो को डिवाइड किया तो मेरे पास जीरो ही आ जाएगा। तो लिहाजा यहाँ पे आके in the end x is equal to zero ही आया और मैंने इसको सीधा करके लिख दिया। तो ये आपके पास एक्स और वाई की दोनों की वैल्यू निकल के आ गई, जो आपको मालूम भी करना था। आप चाहें तो अपना आंसर यूं भी छोड़ सकते हैं, लेकिन आप फुल रिप्रेजेंटेशन तरीके में दें, आप रिजल्ट की हेडिंग डालें और यहाँ पे लिख दें कि भाई रिक्वायर्ड पॉइंट, जो रिक्वायर्ड पॉइंट था वो क्या था, एक्स और वाई था, ठीक है। वो क्या निकाला है आपने, एक्स और वाई की वैल्यू क्या है, एक्स की वैल्यू भी जीरो और वाई की वैल्यू भी जीरो आई है। तो यहाँ पे आके आपको जो क्वेश्चन में कहा गया था कि भाई एक कर्व है उसको टेंजेंट टच करते हुए जा रहा है और उसको पैरेलल किसके, वाई एक्सिस के, तो ये वाला पॉइंट मालूम करके दो। तो ये वाला पॉइंट एक्स और वाई था, तो एक्स और वाई की आपने वैल्यू मालूम कर ली, जो आ गया जीरो जीरो, जो बहुत ही ज्यादा आसान था as compare to previous question, question number three, ठीक है जी स्टूडेंट। तो यहाँ पे आके आपके दोनों क्वेश्चन होते हैं कंप्लीट। उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर होंगी। कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आपको आंसर दे दिया जाएगा। अल्लाह हाफिज।